Hey guys, welcome to my channel mathser. आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बेसिक सी Introduction of real numbers की real numbers kya hote hai। तो चलिए शुरू करते हैं। Real numbers क्या होते हैं? जो भी नंबर हम इस नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट कर सकते हैं उसे हम बोलते हैं real numbers. जैसे कि एक साइड इस नंबर लाइन के एक साइड पॉजिटिव नंबर्स हैं और एक साइड क्या है, नेगेटिव नंबर्स है और सेंटर में ज़ीरो है। तो जो भी नंबर इस नंबर लाइन के ऊपर हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं उसे हम बोलते हैं रियल नंबर और इसको हम आर से डिनोट करते हैं और ये इनफाइनाइट नंबर्स होते हैं। तो जो भी नंबर हम इस पे इसके ऊपर रिप्रेजेंट कर सकते हैं वो रियल नंबर होंगे, यानी कि चाहे वो रैशनल नंबर हो, रियल नंबर हो, natural number हो, होल नंबर हो, इंटीजर्स हो, कोई भी नंबर, ये सभी नंबर्स इस नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो आगे हम बात करते हैं इसकी टाइप की, real numbers की टाइप की। पहले है नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर क्या होते हैं? जो नंबर वन से शुरू होते हैं, one two three up to so on, infinite होते हैं, इन्हें हम बोलते हैं natural numbers. आगे हम बात करते हैं होल नंबर्स। होल नंबर्स क्या होते हैं? जो ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं, zero one two three up to so on. अब हम देखते हैं कि होल नंबर्स को हम नेचुरल नंबर कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि इसमें सभी natural numbers आ जाते हैं। लेकिन नेचुरल नंबर को हम होल नंबर नहीं कह सकते क्योंकि इसमें सभी होल नंबर कवर नहीं होते। तो आगे हम बात करते हैं rational numbers की। रैशनल नंबर क्या होते हैं? जो नंबर्स को हम p by q की फॉर्म में लिख सकते हैं। इसके लिए कंडीशन होती है कि q does not equals to zero. जैसे कि हम एक एग्जांपल ले लेते हैं फाइव बाई ज़ीरो। अब किसी भी नंबर को ज़ीरो से डिवाइड करेंगे उसका आंसर इनफाइनाइट आएगा। इन्फिनिटी आंसर क्या होता है? इन्फिनिटी क्या है? ये p by q की फॉर्म में नहीं है। अब अब जब ये p by q की फॉर्म में नहीं है तो ये क्या होगी? irrational number नहीं होगी। इसलिए जो नंबर्स ये कंडीशन ओबे करेंगे कि q does not equals to zero और p by q की फॉर्म में होंगे उसे हम कहेंगे rational numbers. आगे हम बात करते हैं irrational numbers की। irrational number क्या होते हैं? जो p by q की फॉर्म में नहीं लिखे जा सकते। जो नंबर p by q की फॉर्म में नहीं लिखे जा सकते उसे हम बोलते हैं irrational numbers. Integers क्या होते हैं? इंटीजर्स होते हैं नेगेटिव और पॉजिटिव नंबर्स। जैसे कि हम नंबर लाइन के ऊपर देख लेते हैं, एक साइड पॉजिटिव नंबर है और एक साइड क्या है, नेगेटिव नंबर्स हैं। तो इन सभी नंबर्स को हम क्या बोलते हैं? इंटीजर्स। इंटीजर्स क्या होते हैं? नेगेटिव और पॉजिटिव नंबर्स होते हैं। तो ये थी बेसिक सी Introduction of real numbers. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much.